क्रिपा करके अभी ना बेटियेगा जैसे कि हम सब जानते हैं कि अनिक प्रकार के विप्रीत परुस्थिती में हम यहां पर इखटा हुए हैं और हमने कल भी प्रात्ना किया हर एक दिन हम प्रात्ना करते हैं कि इस प्रकार के सारे शक्ति जो हमारे विप्रीत थे प्रभी श्मसी के कलवरी के द्वारा सब कुछ उसने नाश कर दिया है और जब तक यह संपूर्ण दिती से दिखाई ना दे तब तक हमें दावा करते रहना है जब तक जब तक जब तक प्रमेशन ने मुसा और हरुन को यह प्रकाशन दिया था उस प्रकाशन को लेते हुए उलो का फरोग के सामने तब तक खड़े रहे और तब तक उलो ने प्रमेशन से प्रात्ना किया जब तक मिस्रियों के उस गुलामी से उन्हें संपूर्ण दिती से छुटकरा ना मिल जाए इस घड़ी में देखने के समय में पूरे पृति की उपर रंदकार चाया हुआ है और प्रमेशन एक बहुत बड़ा चुटकर हमें देना चाहता है संपूर्ण दिती से सारे बंदोनों को तोड़ना चाहता है किन्तो जब तक हमें संपूर्ण दिती से छुटकरा ना मिल जाए मुसा जिस प्रकार फरोग के समुख में बारंबार जाते रहा वेसे ही हमें भी परमीश्य के समग में बारहं बार बार बिंती प्रातना करना है तब होगा जब हम सब मिल करके प्रातना करेंगे जिस सकारवचन कहता है कि एक हजारों को ख़देडेंगे हम लोग इतने सारे यहां पर इखटा है तो किस रीती से यहां पर प्रमेश्य के सामत के काम हो सकता है और हमारा परमेश्य जो सेनाओं का यहा है के निका अर्थ है वो सर्ग के सारे सेनाओं का वो चलाने वाला है अर्थ है और जिस परकार मुसा ने कहा उसी वचन को हम लोग भी लेंगे कि हमें परमेश्य की आराद ना कर निकलो जाने दे और परमेश्य का आग बनबोती नजदीका रहा है इसके लिए हमें सबा होना जरूरी है प्रेजितों के साथ रोटी तोना प्रातना का नहमाली आवशक है और जिस परकार मुसा परमेश्य के चड़ी को लेकर के गया उससे बाते किया वेसे ही हम भी परमेश्य के वाइदे को लेते वे बाते करना है खलुषी की पत्री दुसरेद है कि पंदरा वचन में जिस परका लिखा हुआ है कि उसने संपूर्ण डिती से सारे अधिकार और सामत को उसने वेनाश करिया और शेतां को खुलन खुला तमाश्वा बनाया हैं वेसे ही हमें भी उस वाइदे को लेते ही एक युद्ध लड़ना है और प्रवियेश मसीh कलवरी कुरूस में संपूर्ण डिती से शेतान को सिर को कुचल दिया है और उसके पर संपुर्ण दीती से विजय को प्राप्त किया है और ग्रीक युनानी भाशा में उसको विनाश करने का अर्थ है उसको संपुर्ण दीती से शुन ने कर दिया नहीं के समान बना दिया और उसने सिर को कुछल दे के निका अर्थ है जो शेतान अदन की उध्यान में सिर को उठा करके उसके विरुद में आया था उसको संपूर्ण डीती से विनाश करके उसके उपर नियाए को लिगर आया है यह शेतान के समध में लिखा हुआ है कि उसने सिर को कुछल दिया लेकिन साथी साथ उसके सारे शक्ति सामत सारे अधिकार को भी उसने संपूर्ण डीती से कुछल डाला है इस वर्ल एंड दे वर्ल टो कम अग्रीत विखान पूर्ण रिखान प्रेश नियुक्त पूर्ण थे यह शेतान को प्राप्त करते विखा है गुपर सारे बातों से ऊपर उठते हुए वो परमेशच के सिहाथ सन में जहां बेटा है और वो सारी बाते उसके आधीन उसके पाउं के नीचे कर दिया है अर्थाथ शेयतान के सारे शक्तियों को प्रभी एश मसी के पुनूरू नीचे कर दिया है When you believe this and you say it, then the word of God says, faith comes by hearing. So when you believe it, by confessing this, you hear it and you believe it, the power of God is not an ordinary power that's going to come upon you. It is called the exceeding greatness of His power. Right now, like the judgment came on the kingdom of Pharaoh, the kingdom of Satan, right now, great destruction is going to take place this very moment as we pray in this manner. You may be wondering, we prayed this last night, we prayed this many times over, yet there is still no end. Is there any need to pray for it right now? Do you remember what happened in the land of Egypt? They didn't go once, they didn't go twice, they didn't stop. Because they knew, Jehovah had said, I will bring them out from under the burden of the Egyptians. I will bring them out. Therefore, they went until it took place. They went against Pharaoh until it took place. और अब इस बात को नहीं भूलना चीए कि मिस्र देश में फरो के सामने क्या हुआ यद भी परमेशन ने इस बात को कहा था कि मैं उनको छुडा करके लेकर आऊंगा लेकिन एक बार नहीं दो बार नहीं बारं बार उने फरो के सामने जाना पड़ा और परमेशन ने जो कहा है वो जब तक पूरा ना हो तब तक वो बारंबार उसके समुख में जा करके खड़ा हुआ और परमेशर बारंबार फरो के हिर्दे को कटिन करता रहा क्योंकि वो परमेशर सारे लोगों के सामने उसको संपुन्दीती से विनाश करने के लिए चाहता था अजिन एडियन सामने खड़ा हुआ है लेकिन उसके लिए बिनाश और इसके लिए लगाता निरंतर प्रत्ना करने और उसके लिए लग अजब दे लिए घर निकला है लाल समुख करते वे फरो और उसकी सेनाओं को विनाश कर दिया और अब उसका बंद ने और उसकी सारे सताव और कश्ट कलेश एक भीता हुआ कहानी एक बिवा इतिहास बन दिया और उसी प्रकार जाए के साथ फटा के साथ जाए के ललकार के साथ वे लो कनार प्रवेश की और यही शक्ती भी संकुनीती सी विनाश होगा और या पांप पृमण़ और सेतन को ब आशे ऌम के विनाश होगी और आम सब उसकी आखमन में उठालिये जाएंगे अभी है आपमेश की बचन को दावा करेंगे अभी यह अंक्षो के बंद करे in heaven and earth to fight all our spiritual battles and to give us victory no never there's never a defeat when jesus is the lord of hosts of our lives you tell satan jesus has fully disarmed you and your principalities and powers and put you and strats protrude to open shame through his death on the cross of calvary you tell satan jesus destroyed you and your principalities and powers and he has all the crushed your head and all your principalities and powers in jesus name you tell him that he can now say hey shatru shaytaan tere sari shakti vinash ho chokie hai tere uppar sampurne vijay yeshu ke naam se meh mil ghiya hai then you claim what the power of god is done by jesus being raised from the dead jis pekar yeshu masi mario meh seji uta usi pekar and the power of god will come upon you and the power of god will come upon you lord is called jesus satan jesus spoiled you fully disarmed you and all your principalities and powers oh he has destroyed you through his death triumphing over you in the cross you are made powerless reduce your zero in jesus name the seed of the woman the lord jesus has crushed it your head is crushed in the name of jesus you don't have any wisdom no power no authority and all your principalities and powers in the name of jesus oh by your power lord jesus by the mighty power you are raised to the right hand of the father far above all angels far above every authority not only in this world but also in that which is to come all things have been put under your feet forever you have crushed satan and all these demons under your feet we claim it we claim it now now we have come to the last part the rod of god in moses and was the rod of authority we claim colossians 2 15 we claim jesus has destroyed satan and his principalities and powers we claim jesus has crushed the head of satan and his principalities and powers now the rod speaks of the rod of his strength the anointing too and the lord will send the rod of his strength out of zaya the lord will reign over his enemies and the lord will reign over his enemies that's the anointing and abhishek for that we are going to claim zechariah not by might nor by power but by my spirit said the lord of hosts the prophet lord lord says who are the great mountain before zero bubble you shall become a plain zero bubble is the type of the lord jesus who laid the foundation stone who laid the finishing stone saying grace grace unto it now we are going to confess that scripture what are we going to confess what are we going to confess not by might nor by power but by my spirit said the lord of hosts who are the great mountain this devil and all these demons that are hindering all this meeting who are the great mountain before the lord jesus the lord of hosts you shall become from a plane say that word and get filled in the spirit now get filled in the spirit the mountain will become a now get filled in the spirit now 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 yes the lord has done it right now he has done it for all the earth for all the saints all of the world for the great victory that he has given us shall we praise the lord of hosts is you have been giving us all through these days and even once again throughout this morning and again through this prayer we thank you for all that you're going to do even more in our lives lord savior as we listen to your word your voice speak to us do your great and glorious work and make us ready to meet you when you come bless all your people in all the gathering of the saints all over the world in jesus precious name we pray amen please be seated let us turn our bibles to the book of exodus the third chapter exodus the third chapter and please read verses one to six we are walking inside me मुसा अपने ससर इत्रो नाम मिद्यान के याजक की बेट बकरियों को चराता था और वह उन्हें जंगल की परली और होरेब नाम परमेशर के परवत के पास ले गया और परमेशर की दूत ने एक कटीली जाड़ी के बीच आग की लो में उसको दर्शन दिया और उसने दृष् मुसा ने देखा कि मुसा देखने को मुड़ा चला आता है तब परमेशर ने जाड़ी के बीच से उसको पुकारा कि हे मुसा हे मुसा मुसा ने कहा क्या आ गया उसने कहा इधर पास मता और अपने पाउं से जूतियों को उतार दे क्योंकि जिस स्तान पर तो खड़ा है वह भूमी है फिर उसने कहा मैं तेरे पिता का परमेश्वर और इब्राहिम का परमेश्वर इसाग का परमेश्वर और याकुब का परमेश्वर हो तब मुसा ने जो परमेश्वर की ओर निहारने से डरता था अपना मूग धांप लिया Now Moses kept the flock of Jethro his father-in-law, the priest of Midian, and he led the flock to the backside of the desert, and came to the mountain of God, even to Horeb. And the angel of the Lord appeared unto him in a flame of fire, out of the midst of a bush. And he looked, and behold, the bush burned with fire, and the bush was not consumed. And Moses said, I will now turn aside and see this great sight, why the bush is not burned. And when the Lord saw that he turned aside to see, God called unto him out of the midst of the bush, and said, Moses, Moses, and he said, Here am I. And he said, Draw not nigh hither, put off thy shoes from off thy feet, for the place whereon thou standest is holy ground. Moreover, he said, I am the God of thy father, the God of Abraham, the God of Isaac, and the God of Jacob. And Moses hid his face, for he was afraid to look upon God. Glory to God. Here we read what God spoke to Moses when he was on the mountain of God on Horeb. And the other thing was concerning what he was going to do, perform through him. There is a two-fold purpose God has kept for each and every man, for each and every person. Do you understand what God's purpose is concerning you? Do you understand what is God's purpose, what He wants to do through you? Be it a servant of God or a child of God. If you are aware of what God has called you for, what He wants to do in you and through you, then continue to yield yourself entirely to God. As you heard from the scriptures, God wanted to do a great work. We have not read that portion yet, but in verse 7 and 8, God spoke about using Moses to deliver the Israelites from their bondage in Egypt and to take them to the land of Canaan. In order for God to reveal such a great purpose concerning his life and what he was going to do through him, God had to bring him, God had to bring him to a humble state. It is written, he was Pharaoh in Egypt, the king of Egypt Pharaoh, he was Pharaoh's daughter's adopted son. She found him floating in a basket in the river and she took him and it is written in Acts chapter 7 and verse 21. And when he was cast out, Pharaoh's daughter took him up and nourished him for her own son, verse 22. And Moses was learned in all the wisdom of the Egyptians and was mighty in words and deeds according to Acts of the Apostles. Chapter 7 verses 21 and 22. But now, after he had to flee Egypt, he tried to deliver one of his brethren, the Jews, who was being oppressed by a taskmaster. And then they reported it to Pharaoh and they were searching for Moses to kill him. He fled and finally he was seen in the desert. He was seen looking after the sheep and there it was at that time, 40 years later, God met him on the mountain of God in Horeb. So he was seen in the river and the sea of the river and he was seen in the river. तक पश्छा चालीस वर्ष के बाद वो गटना हुआ जुसको हमने मूलवचन में फड़ करके देखा After looking after the sheep for about 40 years, he lost all his eloquency, he was unable to speak fluently, he lost, he was mighty in words and deeds and therefore we read, he says to the Lord, when the Lord told him, I want to deliver the Israelites to you, he said in Exodus 6 verse 12 I am of uncircumcised lips It is when he came to such a state, not when he was eloquent, well-learned, in the prominent position that God used him as he thought he was going to be the deliverer for his people, it was not the way he thought that God was going to work in him and through him, God had to make him to humble himself for 40 years lose all the abilities he had and now come to a place to look only to God and depend on God We see likewise there were others whom God revealed himself to but it was when they were in the humble state As we read in 2 Samuel 7, it is written about King David, when God made him a king, he thought of building a, because he had a palace and the tabernacle of God was only a tent, just a temporary structure He wanted to build a house made of cedar and all special precious stones like gold and silver and brass But, God reminded him of his humble beginning And in that way, many people have been able to see the dharmashat in order to see the dharmashat in order to see the dharmashat in order to see the second Samuel God had to remind King David, yes, I exalted you, exalted you, verse chapter 7 of second Samuel, verse 8 I took thee from the sheep court, from following the sheep, to be ruler over my people, over Israel और दूसरा शाम मेरे सात्वियत है कि आट बचन में परमेशन ने दाओद को स्परण दिलाते वे कहा, इसलिए अब तु मैने दास दाओद से ऐसा कहे, सेनाओं का यह हुआ यू कहता है, कि मैने तो तुझे भेड शाला से, भेड बक्रियों के पीछे से फिरने से, और इस मंस से बुला लिया है कि तु मेरी प्रजा इस्राइल का प्रदान हो जाए, और सात्वियत है कि दूसरे मचे में देखने के समय में, दाओद राजा इस प्रकार कहते हैं, वो देखने पाते हैं, कि देख में तो एक सियासन में ने तो राजमेन में वास करता हूं, लेकि प्रमेश्य का संदूक अतंबू में रहता हैं, इसके लिए में उसके लिए एक भव्य देवदारु का, एक मंदिर को बनाना चाहता हूं God had to make him understand his nature, God is humble, he delights to dwell with the lowly, he had to remind him that and he said in verse 6, in verse 5 and 6, Go and tell my servant David, thus said the Lord, shall thou build me a house for me to dwell in, whereas I have not dwelt in any house since the time that I brought up the children of Israel out of Egypt, even to this day, but I have walked in a tent and in a tabernacle. Oh, then David realized about his state, how God took him from the sheep court, from that humble beginning, the great God gave him victory over all his enemies, it says in verse 9, and God brought the children of Israel to a place where they could be stable and delivered from all the oppression and not be troubled anymore by all the nations that are around them, verse 10, and then God spoke in verse 12, in verse 16, about the kingdom that would be given to the Lord Jesus, who was going to be of that seed or the descendants of David, He is going to have a kingdom that's going to last forever. Thank you, God. Verse 16 of 2 Samuel chapter 7, And thy house in thy kingdom shall be established forever before thee, thy throne shall be established forever. David then realized what God was expecting him to do. In verse 18, he humbled himself even more, and verse 19, he realized, who am I, Lord? I am not worthy that you should do all this for me and speak concerning my house for what you are going to do in the future. He understood it is not because he was good or he had anything better than anybody else that God did all this for him. Verse 21, he said, for thy word's sake and according to thine own heart, has thou done all these great things to make thy servant know them. You spoke the word. In order to fulfill your word, you did it. You had purpose in your heart. In order to fulfill what you purpose, you did it. So there was nothing concerning him, anything good in him, he realized. Dear children of God, David had an earthly kingdom. We are promised an eternal kingdom where we are going to reign with Jesus forever and ever. We need to realize where Jesus brought us out from. We need to realize all what we are receiving and what we have received is nothing more. But it's all because of his, first of all, his mercies. Secondly, it is because God has spoken it, he has spoken his word and he is fulfilling his word. And it is all by his grace. कि अश्यादे निर्णतर प्रमेश्यादे निर्णतर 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 प्रमेश्याद की आश्याद बरकत हमारे उपर हो रहा है. ये कुछ हमारी योगता और बड़पन के कारण नहीं, क्योंकि उसने कहा है और जो उसने कहा है वो उसको पूरा करने के लिए, जो उसने चाहा है, उससे चाहात को पूरा करने के निमिथी. हमारा परमेश्य सब कुछ हमाली करता है आज हम जो भी कुछ है यह केवल उसकी दया, उसकी कृपा, उसकी करुणा के कारण ही है हम लो देखने पाते हैं कि दाउद इस बात को समझने पाता है कि मैं मेरे चीवन में कई बार गिरा हूँ साउल रजा था और जब उसकी कर रहा था और जब उसने गलती किया और जब उसको बताया गया तो वो अपने गलती को मानने के लिए तयार नहीं हुआ शामुल के द्वारा उसकी गलती बताय जाने के बावजूद भी उसने अपने गलती को अपने भूल को नहीं माना लेकिन दावत को देखो उसने अपने आपको कितना दीन किया वो इस बात को जानता है कि परमेश्य धर्मी है वो अन्याई है और उसकी अन्याई में कोई भूल नहीं सबसे पहला में इस बात को अनुभू करें कि हम किस प्रकार के पाप में थे हम लोग पाप के दलदल में मृत्यू में फसे हुए थे लेकिन हमारे परमेश्य ने हमको वहां से उभारा और निकाल करके एक आशा पूर नवस्ता में हमें लेकर कि आया है जब सेख़ो करोडो को इस प्रकार का मोका नहीं मिला उस समय में प्रभी एश मसी के द्वारा हमारे जीवन में परमेश्य ने उधार दिया और उस आग के गंदक के गंदक में जाकर के मरने से परमेश्य ने हम लोग को बचा लिया जिसने भी लोग उधार नहीं पाएं उस में से हम कोई जादा बहतर लोग नहीं है ना तो आप नहीं में इस महान उधार के पाने के योग यह हैं यह के एवल परमेश्य की महाँ दया है ये केवल प्रमेशित की करूना है जिसने हमें इस पाप के दवन से बार निकाला है जमने हमारे पर विश्ध मसी को विश्वास किया उसको उद्धार करक्षर के रूप में हमने जब उसको घ्रिहन किया उसने हमको मुक्ती दिया है if we forget this अगर हम इस बात को भूल जाएं अगर हम इससाथी बात को भूल जाएं इसारी आशिश को प्राप्ट करने के बाद अगर हम परमिश्षत को भूल जाते हैं और उससे में तुम्हारा मन हटीला होते वैं तुम अपने मन में फूलते वे मेरे सारे विदियों और आख्यों को छोड़ दोगे उस समय में आपके अंदर ये सोच आएगा मेरी शक्ती, मेरे सामत, मेरे ग्यान के द्वारा ही मैंने ये सब कुछ अरजित किया है और इसी करण से परमेशन ने इसे किस परकार निकाल कर लेकर आया उसे इस मरन देने के लिए फसा का परू मनाने के लिए कहा वे लोग तो केवल साल में एक बार फसा का परू मनाया करते थे लेकिन हमारे जिंदगी में पभी एश मसी ने किस रिती सी हम को छुड़ाया हर एक दिन प्रती दिन हम उसे इसमरन करना चाही अगर हम लोग परमेशन को महिमा देना बंद कर देंगे परमेशन के योग के बढ़ाई देना छोड़ देंगे तो रोमी की पत्वी पेले एद है के 21 वचन के अनुसार हमारा निर्बूती मन वर्थ के तर्क वितर्क में रहते वे अंदेरा हो जाएगा करके लिखा हुआ है परमेशन के बातों को ना सुन पाएंगे ना देख पाएंगे हम लोग कभी भी हमारे उद्दार के दिन को भूलना नहीं किस निती से पर भी एश मसी ने हमें हमारे पापों से उद्दार किया है हर एक दिन हम उसकी विश में समरंड करते वे दिल के गराई से हम उसके प्रती शुकर गुजार होना ची डेविद रिलाइज तो यह लोग दिन बातों और पाएंगेंगे गवाद्देश गोट्षाएंगे रियलाइज हैंगेंगे यद भी राजा दाओ देकर राजा था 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 भी उसके जीवन में कई बार उसने गल्ती किया पाप किया और बारं बार उसकी गल्तियों को भूल चुको को परमेश्य ने शमा किया उसको माफ किया इस बात को हमेशा दाओ उसमरंड करके रहता था वैसे ही हमारे जीवन मे हम लोग करे प्रकार के गलतियों को भूल चुको को करते हैं लेकिन हमारा परमेश्य जो शमा करता है सरवदा उस परमेश्य की और एक कृतकिता के साथ हम दिखाई देना थी और परमेश्य केता है कि मैं सदाकाल सही तंबु में वास करते आया हूँ कि निर्कमन की किताब की तीसरे याद्य में देखने पाते हैं कि यहां पर जाडी तो चल रहा है लेकिन भस्म नहीं होता और ये जाड़ी जल रहा है और भस्म नहीं होता इस करण से ये विशे मुसा को आकरशित किया ये एक ऐसी आग है जो आग उस जाड़ी को भस्म या नश्थोने नहीं देता लेकिन हम देखने पाते हैं कि वो आग उसको उस जलते वे जाड़ी के समी पाने के लिए मदद करता है बात में इसको इस बात का पता चला कि ये परमेशर आप है जो आग के दोरा अपना परिचे ये अपनी उपस्तिती दिखा रहा है we can understand this or explain this fire as the fire of God it is not a fire that will destroy any of us हम लोग इसको इसरीती से भी वरंड कर सकते हैं ये एक वो अगनी है जो इस्वर की अगनी है और एक ऐसी अगनी जो हमें से किसी को भी नश्थ करना नहीं चाहता the fire of God will only preserve us do you know that there is a great fire in you recently I heard a testimony of a servant of God who had been when I say recently before this time and there were no meetings I heard the testimony at that time she had served God for about 35 years already और हाली में मैंने एक विक्ती के गवाई को सुना जब जिसमें कोई भी आरादना या प्रातना नहीं चल रहा था जो उस समें में वो तक्रीबां पे 35-30 साल तक प्रमिश्य की सेवा किया है और उस से बहन के जीवन की कहानी इस्तकार है कि वो एक गेर मसीह से था और चोटी ही उमर में अपने पिता को वो खो दिया या उसकी पिता जी चल बसे और उसी समें से एक पिता के प्रेम की खोजी हो करके वो दिखाई दिया उसी समें में उसने इस पेकार ये सुसमाचर का सुना कि पिता ने किस रिती से जगज से प्रेम की अर उसने अपने क्लोटे पुतर को दे दिया तक की कोई भी नाश नहो कि तो अनंत जीवन को पाई और उस दिखे को सुनने हो जानने के बाद उसने देखा कि एसा पिता का प्रेम कहा मिलेगा और उसने पर भी इश मसी को अपने जीवन में ग्रहन किया और उस दिन से पिता का उससे प्रेम को उससे सचा प्रेम को उसने अपने जीवन में अनुभाव किया As the love of God grew in her heart She was constrained by that love Just as God gave Jesus He gave up everything in heaven God gave the best for her God gave Jesus to die for on the cross Jesus gave up His all The love of God constrained her To leave a home And to step out for this full-time ministry और जिस प्रेकार पिता ने हमसे ऐसा प्रेम किया कि उसने सुर्ग का सबसे उत्तम उसने प्रभी एश मसी को हमारे लिए दे दिया और एश मसी भी जगत में आख करके संपूर्ण डृती से अपने आप को हमारे लिए सौंप दिया इस प्रेम को देखने के बाद इस प्रेम से विवश हो करके वो भी अब उस प्रमेश के प्रेम से भरके घर को छोड़ प्रमेश की सेवा के लिए निकल पड़ी और मा के परिवा जो इस विश्वास के नहीं थे वे लोग इसका विरोध करते थे उन्होंने बहुत रितिस उसको विरोध किया कि ये सेवा में ना जाए यहां तक ही जादू टोना भी उसको रोकने के लिए किया गया so she couldn't leave a home, her mother wouldn't allow her because of this pressure from all the relatives so one day she went upstairs in her home and she poured out her heart before the heavenly father said father I owe my life to you, you did all this for me, Jesus died for me on the cross I can only do one thing to give my life for you, I want to come and serve you because you are calling me तुने अपना सब कुछ मेरी देदी हैं मेरे जीवन का सब कुछ तेरी लिए सोभ देना चाहती हूँ में तेरी सेवा करना चाहती हो करके उसने दिल उंडेल प्रातना किया परमेश्यक के प्रेम से भरते वे वो रोटे गडगडाते वे आत्मा में बर करके परमेश्यक के समुख में वो प्रातना करने लगी और उस समे में जब ये बहन प्रातना कर रही थी तो प्रातना करते वे उसने स्पकारे का धर्शन देखा बहुत सारे शेटान चारो से छोटे-छोटे काले साहे में उसको घेरे हुए है और वो प्रातना समाप करके उट खड़ी हुए और उसके बाद ये उसको इसको इस बात का पता चला कि उसके परिवार के लोग जो है यो इस रिती से चाते है कि ये सेवा में ना जाए और इसी के लिए ये शेतानों को भेजा है ताकि इसका मन बदल जाए और ये लिए लन्हार इस तरी में अर्ट जाए लाए लैंस गलाए कि ये वे शाई खूद इसका प्रॉज सेवार इसका प्रॉच टीर नाए will get burned or consumed by this fire. So they went back to the people who send them. The same relatives urged the mother to send her for this ministry. This fire of God will preserve you, child of God. Don't be afraid to approach God. What is this fire? The word of God says that Jesus is seen as a refiner's fire. In some of these verses, I will not read. I'll just give the reference. In Malachi chapter 3 verses 1 to 3. And then God the Father, God is seen as a consuming fire. As I said, not a consuming fire for us, a fire that preserves us, but a fire that will consume any demon, anything that comes against us to turn us away from God's purpose. That is in Hebrews 12 verse 29, the Holy Spirit is a fire. Oh, according to Acts chapter 2 verses 1 to 4, when the Holy Spirit came down on those who were gathered in the upper chamber, it appeared as if cloven tongues of fire rested upon each one of them. The love of God is like fire, according to the songs of Solomon chapter 8 verse 6. Oh, it says in the sixth verse, Set me as a seal upon thine heart, as a seal upon thine arm, for love is strong as death, jealousy is cruel as the grave, the coals there are are coals of fire, which hath the most vehement flame. In the songs of Solomon chapter 8 verse 6, the term jealousy is used. In Zechariah chapter 8 verse 2, he says, The Lord of hosts says, I was jealous for Zion with great jealousy. I was jealous for her with great fury. That word jealousy can be also used as, I have a great zeal for Zion. I was jealous for her with great fury. So, His love is also like a fire, His zeal is also like a fire, God the fire is consuming fire, the Lord Jesus is like a refinance fire, the Holy Spirit is also like a fire. हमारा परमेशक, हमारा परमेशल एक आँक की माने इनन्दे, उसका प्रेम एक आँक की ज्वाला है, और वो, पवित्रात्मा जो है, वो भी एक आँक के समाने, I would not say like a fire the Holy Spirit is a fire God the Father is a consuming fire Jesus is a refinance fire और पवित्रात्मा एक आँग है हमरा पिता परमेशर भी एक भस्म करने वाली आँग है हमर परमेशर परमेशर भी हम एक शुद्र करने वाली आँग के समाँ परमेशर का प्रेम एक आँग है और परमेशर परमेशर की वो आँग है और अगर वो आग आपके अंदर है तो कोई भी शेतानी शक्ती कोई भी अंदकार के शक्ती कोई भी जद उडोना के शक्ती आपके समीब भी आने सकता अगर आप इस बात को विश्वास करते हैं हमेशर का वो महान बड़ी अक नहीं अभी तक आपको सुर रशीत रखा है तो एक चोड़ दार हलिल्या बोलिये क्यों लोग बारंबार बीच बीच में हलिल्या केते हैं? क्योंकि उसकी दोरा हम परमेशर के नाम को उच्छा करते हैं परमेशर की आख हमारे अंदर हमारे चारो और इसके लिए को बार एक हलिल्या बोलिये आपको स्थी आपको स्थी तोरा मुसा को सीखना है थे जलते वे जाडियों से और भी कुछ है जो मुसा को सीखना है He said in verse 3 of Exodus chapter 3 Now all our references are related to this passage Exodus chapter 3 So we are going to go back again and again to that passage In chapter 3 verse 3 and Moses said I will now turn aside and see this great sight Why the bush is not burnt? Why was it a great sight? Because it was a fire, though it burned, it did not destroy the bush So we may go through fiery trials in our lives That is a negative kind of fire So when we go through fiery trials It says the trial of your faith in 1 Peter 1.7 Being more precious than of gold that perished Though it be tried with fire Might be found unto praise and honor and glory At the appearing of our Lord Jesus Christ Swera Petras Us ke pehra adhyay ke saat vachan ko pa dne ke samye me Or yeh is liye hai ki tumhara parkhawa vishwaans Jho aanght se tye huye vy nashman sone se bhi Adik bha humulye hai Hishmasi ke praga dhonye pere Prashansa aur mahima aur aadar ka karan theray verse 8 says whom having not seen that is the Lord Jesus Christ whom having not seen ye love in whom though ye see him not yet believing ye rejoice with joy unspeakable and full of glory और आठ वच्चन में देखने के समय में उससे तुम जो कि प्रभी शमसी के समन में लिखा हुआ है उससे तुम बिंदे के प्रेम रखते हो और अब तो उस पर बिंदे की भी विश्वास यहां पर उससे तुम बिंदे के प्रेम रखते हो और अब तो उस पर बिंदे के विश्वास भी करते हो यह बिंदे के विश्वास करने का अर्थ क्या है जब आब एक अगनी में परिक्षाओं से गुजरते हो और जिस परकार मुसा ने देखा कि यहां पर एक आश्चर जिबात हो रहा है जहां पर मुझे कुछ सीखना है आपके जीवन के अगनी परिक्षाओं के समय में उस आँख को देखने के समय में सारे कामों को छोड़के रुक के आप परमेशर से यह फूशना चाहिए कि है परमेशर इस अगनी में परिक्षाओं के द्वारा तू मुझे क्या संदेश देना चाहता है मुसा ने जब यह आँख को देखा तब उसने यह नहीं कहा यह तो एक पराय आंग यहां पर जल रहा है मुझे से क्या मतलब मुझे तो बहुत बड़ा काम करना है बेड़ बकरी को चराना है उसको देख करके जाकर कि क्या फाइदा बोल करके वो उसे अंदेखा नहीं किया और अगर एक से वक के समन में बोलने के समय में जब यह अगनी परिक्षा के जीवन में आता है उस समय में हम इस्तका नहीं कहना ओ मैंक सेवर को मैं बहुत ही मेरे सेवा में वैस्त हूँ उन सारी बातों के विशे में चिंता करने के लिए मेरे पास समय नहीं है अगर एक वेक्थी काम करता है तो मैं काम में इतना वेस्त हूँ कि इन सारी बातों की विशे में को सोचने के लिए समय देने के लिए समय नहीं है एक परिवारी करती होने से मेरे परिवार के कामों में इतना वेस्त हूँ इन सारी बातों को ध्यान देने के लिए मेरे पास समय नहीं बोलकर के बेटना नहीं then what happens you do not know what God is trying to the good he is trying to do for you your reactions will become negative reactions you will see look at this person what he is trying to do to me look at that person what they are trying they are speaking about me and all your reactions will not be towards God but you will not see God working for you but you will see all kinds of things working against you and you will have negative reactions अगर इस प्रतिक्रिया अन्नी ने प्रकार का होने लगेगा आप देखोगे कि अन्नी लोग मेरे बारे में क्या बोल रहे हैं अन्नी लोग मेरे बारे में क्या सोच रहे हैं इस प्रकार की सारी बातों में रहते वे जो सुबाव आपके अंदर आना चाहिए आने के विपरी अन्नी प्रकार की परस्तिती आप में दिखाई देगा यू और इस प्रकार की बातों में आप और में कई बार प्राजीत हुए हैं लेकिन अभी भी देरी नहीं हुआ पिष्टे दिनों में इन सप्रकार की अगनी परिक्षा से जो हम गुजरे हैं आओ एक बार हम उसे पलट करके देखें और आप सारे कामों को रोक दीजिए सारे कामों को एक तरफ करते वे आप अवे शक्रिप्रसीत में बेट करके एक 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 करके उन सारे संदेशों को समझने के लिए अपने आपको मेंश्यक के हाथ में समय देओ सोब दो अगर प्रमेशा का प्रेम हमारे अंदर आएगा और हम प्रमेशा के प्रेम से भर जाएंगे तो आखों ने देखा नहीं कानों ने सुना नहीं ऐसी बाते जो किसी के मन में चित में आया नहीं ऐसे प्रमेशा अपने प्रेम करने वालों के लिए रखा है इस बात को में दो समझने पाएंगे I believe that is why God has stopped all the meetings for a good while now to give us time whereas we were too busy before over here now God has been giving us more time to get closer to Him individually more than all the previous years that we have been in the fellowship it is during this period of time we followed your instruction to listen to the word of God every Sunday or perform a message of some pastors of some conventions or to which we had from what we had or we asked the servants to give us a message to play on a Sunday or on a Wednesday during the meeting we did that we seek God through prayer sought God through prayer today we can see we have grown so much more than before when you seek God in the future of fiery trial and understand what God is God is trying to do for you believe it claim it and believe it then his love will fill you and as a result through that anointing you will be filled with joy unspeakable and full of glory while some may testify God brought me to the fiery trial they are dreading to go through another trial but you you will be thanking God for taking you to the fiery trial for the glorious work He did in you you will say Lord if there is there are more of these trials I don't mind it because of such a great growth and joy which I wouldn't have experienced otherwise is come against you if you have the right attitude and yield yourself to God listen to the message of God it cannot destroy you other attitude either you have the right attitude listening to God's voice if you have that attitude you will experience a growth if you have the wrong attitude it's your wrong attitude that will bring destruction to your life coming back to Exodus chapter 3 in verse 4 we read and when the Lord saw that he turned aside to see God call unto him out of the midst of the bush and said Moses Moses and he said here am I about Moses we read he didn't counted a loss to leave that palace of Pharaoh from being called the son of Pharaoh's daughter and all the pleasures of Egypt he didn't he didn't find for counted a loss but he chose to suffer with the people of God rejecting it all according to Hebrews chapter 11 here it says in verse 24 to 26 by faith Moses when he was come to years refused to be called the son of Pharaoh's daughter choosing rather to suffer affliction with the people of God than to enjoy the pleasures of sin for a season verse 24 and 25 and the Bible was a place where sin was found abundantly Egypt was a place where sin was found abundantly that is why he's written here he chose to suffer affliction with the people of God than to enjoy the pleasures of sin for a season now this part of the message is addressed to those who have still not experienced Jesus as their Lord and Savior yes there are so many sinful pleasures in this world but the end of that sin is there is going to be sorrow and finally eternal damnation today Jesus is calling you out he wants to give you all the forgiveness of sins and the joy of your sins forgiven and the assurance of an eternal life at the end of this life on earth as children of God don't get to engrossed with the cares of this life that is the sin of the children of God that will make them to be left behind, cause them to be left behind at the rapture. I know a child of God and few testimonies like this, he was doing very well in his job, his superiors found him so faithful like Daniel and he was offered to achieve position in that job, a very prominent position in the government and very high position. He, when he came to know that would mean he would have to travel abroad and miss the meetings, he turned down that offer. As a result, he was able to run his race to the end, bring up his children, all of them are in the faith today and though he has gone to be the Lord, they are steadfast in the truth till today by God's grace. ऐसे गवाई हम लोने सुना हैं, जो लोग नोकरी करते हैं, अपने इस्तान में बहुत ही विश्वास क्योंकि होने के कारण, दानिल के समाने उत्त्म स्तान में उन्हों को जब उन्यती पदोनीत मिला और जब उन्हें ये ग्यात हुआ कि इस पदोनीत के द्वार्ज उसे बहुत सारी विदेशी आतरा करना पड़ेगा जिसके द्वार्ण तो पकिल इसके लिए उन्हों ने उस उन्नती को इंकार कर दिया तकि वह अपने और अपने do not abuse it use it so that you can obtain what you need to live in this world for you and your family but let it not become a hindrance for you to be ready for the kingdom of God here it is written therefore in Hebrews 11 verse 26 esteeming the reproach of Christ greater riches than the treasures in Egypt for he had respect and to the recompense of the reward so do not neglect prayer your personal time of prayer family prayer reading the word of God and being steadfast in the apostolic fellowship too for all the meetings don't come and go from the presence of God like a visitor the council of God is speaking with you must be taken home it must be brought into your heart it should be written in your mind and also put into your heart it has to become a part of your life the psalmist says thou shall guide me with a counsel and afterward receive me up to glory that is why these counsels are given to you God is expecting and he is expecting you you are accountable for every word he has given you these are more precious than all the riches and the treasures in Egypt the word of God if you fail to live according to any word of God you will be held accountable before God so therefore when you take heed to God's word like Moses when God called to him he offered himself what did he say he surrendered himself to God in chapter 3 verse 4 when God called him out of the bush Moses Moses he said here am I like the Lord called to Isaiah God said whom shall I send who will go for us and he answered here am I send me Isaiah chapter 6 verse 8 the Lord tried to speak to Eli the prophet but his ears had become dull of hearing Eli the high priest oh therefore he had to speak to Samuel who was in the same temple who was only a little boy he said here am I he did not let any of his words fall to the ground according to 1 Samuel 3 verse 19 that's why I am saying don't forget any word of God if you are unable to remember the word of God write it down if you are unable to remember the word of God and you can't write it down receive it from somebody else who has written it down don't forget the word of God so all those who surrendered saying here am I they surrendered whole heartedly and joyfully to God then God can fulfill his promise like he fulfill his purpose in Moses and through him he what he fulfilled through Moses and in Samuel and in Isaiah he will do the same much greater a work in you and through you dear children of God this is the time God is calling even some to serve him in this full time ministry the Lord is calling you it's a a very special and a very rare calling but you need to understand it and make your calling in election sure if somebody comes and tells me I want to serve God even if he comes for an interview or if she comes for an interview I will not take them for the ministry until I'm sure they are sure of their calling nevertheless if you are called to serve God but young people especially understand what this eternal calling is all about count the cost understand what's the price you have to pay and once you come to a place you are willing to pay it when you understand what Jesus gave up for you when you understand what he has done for you nothing will be difficult no he said here am I then the Lord gave him the next instruction first of all what he should do to fulfill God's calling and purpose whether you are called to serve God or whether you are called as a child of God called to new Jerusalem it says in verse 5 and he said draw not nigh either put off thy shoes from off thy feet for the place where on those standards is holy ground we cannot live this life before God with our own self-righteousness we cannot live this life before God with our own efforts or we call it our own works that is why it is written this calling indeed to dwell with God no man can approach that light he is dwelling in a light which no man can approach unto but he can make you like him he can make you holy as he is and one day you can dwell with him in 2 Timothy we read how we can do it in 2 Timothy chapter 1 verse 9 it is written here who had saved us and called us with an holy calling not according to our works but according to his own purpose and grace which was given us in Christ Jesus before the world began this life is not given to those who are swift or strong but it is for those who will trust in God's mercy and God's grace take off your shoes don't put your trust in your own works put your trust in the works Jesus has finished accomplished for you on the cross of Calvary only as you believe the works he has finished for you he can do this believing his works he can do this work in you by his grace to sanctify you to make you holy as he is holy when the apostles did some mighty works they confess it is not because they are holy or they are great they were able to confess because of faith in the name of Jesus and because of what God has done by his grace what he had done in them that the miracles were done like you heard last night about the example of the layman who was seated outside the temple in Jerusalem in Jerusalem and when the Lord of the layman of the layman in Jerusalem and the holy in Jerusalem which he had done that he was his character that he had done that he had done that he had not this he was through the and the the and the the and the the के द्वारा हुआ है और इस जिस परकार भी ते राप में लोने देखा कि वह लंगड़ा व्यक्ती जो जो लंगड़ा था वो परप्रमिश्य के सामत के द्वारा वो चंगड़ाई को प्राप्त खिया है they confess yes it is indeed a marvelous work a miracle verse 12 of acts chapter 3 and when peter saw it he answered unto the people ye men of israel why marvel yet this or why look he so earnestly on us as though by our own power or holiness we had made this man war by our own works or our holiness we cannot accomplish anything and they said how they performed it in verse 16 and his name through faith in his name had made this man strong whom ye see and know ye the faith which is by him had given this perfect soundness in the presence of you all so then how did the job of abdut and chamakar work happened in the third year in the 16th century and the name of his name in the faith which is in his name which is in the name of his man who you see and know in the name of god there are various names of god jehovah rafa the lord of a healer uh the lord of hosts and for our life sanctification he is the lord who sanctifies us so through faith in his name as you believe the word what god is giving you he will sanctify you to the power of his blood to the power of the word of truth to the power of the so the lord wants us to put our faith in him not to put our trust in our own works put off thy shoes from off thy feet for the ground where on those standards is holy ground the apostles understood god had sent them that the lord that the god had sent jesus for the blessings of the whole world and now through the lord jesus christ the lord jesus has sent them in order to be a blessing for the whole world we can read that in x chapter 3 and verse 25 and 26 or is bought corporate on a john leo kipita permission sari mana jati ke liye sari manu shuki liya abanish kya shish ke liye praviya shima siko is jagat may be jam or praviya shima sina prerito ko chunter kya shiru kya shino kya shiruk hai ka hum kya is jagat may be jammer When God made the covenant with the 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 fathers of the Israelites he said unto Abraham in thy seed shall all the kindness of the earth be blessed referring to the lord jesus christ the seed of Abraham or 25 bucks into open कि समय में तुम उस्भविशक्ताओं की संतान और उस वाचा के भागी हो जो परमेशन ने तुम्हारे बाप दादाओं से बांदी है और जब अपने अबरहम अबरहम से कहा तेरा वंश के दोरा फुरती सारे घराने में आशिश पाएगा यहां पर येश्व के संब्द में व मारे पांस भेजा कि तुम में से हरे एक को उसकी बुराई से फेर कर आशिश दे गोड़ इस दिस ग्लोरियस वर्क और परमेशन इस महिमा में काम को आपके जीवन में पूरा करना चाता है और अपी शीग्र इसे समावत भी करना चाता है प्रेज बुरी अपशल् प्र बोड़िस ही अपश्टिं धस्विस कि लिफ यंवा ए। स्प्रेश कृ काम की तीस रह देगे उन्नीस बीस इक्कीस वचन में यही कारणिकी प्रेड़ितों ने इस प्रकार प्रचार किया इसलिए मन्फिराओ और लोटाओ कि तुम्हारे पाप मिठ जाए जिससे प्रभु के समुख में समुख से विश्रांती के दिन आएं और वो इशु के भेजे और वो इशु को भेजे जो तुमारे लिए पहले से ही मसी ठेराया गया है अवश्य है कि वो सर्ग में और उस समें तक रहे जब तक वो सब बातों को सुधार सुधार ना कर ले जिसकी चचा पाचीन का से फर्मेशन अपने पवित्र पविशक्ताओं के मुख से की है और हमार पर भी एश्य मसी मरा और बरकर के वो जी उठा पिता के दाईनी और जाकर के बेठा और जब लटा ले आने की सारी बाते या सुधार की सारी बाते पूरा हो जाएगा वो समय भीटने पर वो वापस आकर के अपने लोगों को ले जाएगा और जिस परका दूसरे कोरुंती पाच शद्याए उसके 18 और 19 वचन को पढ़ने के समय में परमेश्य अपने लिए पर मनिश्यों के मद्दी में एक महल मिलाप का काम कर रहा है वो कलुसी की पर इस वापसले का बना परमेश्य विए लोगों के लिए जाएगा कर रहा है उसके लिए मन फिराते हुए परमेशा के समीब में आपकर के उसके साथ मेल मिलाप करना चाहिए और प्रेजितों के दरह दिये के सारे शिक्षाओं को सुन करके प्राप्त करते हुए हम उसमें बढ़ते रहे ना एक समें भी हम लोगो दुष्ट करके के लाए जाते थे लेकिन वर्तमान जो दुष्ट करके के लाए जाने वाले हम लोग जब हम विश्वा से धर मी थेरे तो अपने प्रभीश मसी के दवारा परमेश्स के साथ मेल रखे और रोमी की पर तरी तीसरे जाए उसके चोबीस से लेकर के चपीस बचन को पढ़ने के समय में जिसने उसने प्रभीशमसी के द्वारा हमारा मेल कर आया है वो हमाली प्राइस चीतों करके बदल गया और प्राइस चीत केने का अर्थ है कि परमेशर आपका पिता बन जाने के लिए और आप उसके पुत्र होकर के बदल जाने के निमित आपको इस बात को विश्वास करना चाहिए कि आपके सारे पापो को आपके सारे पापो को चुड़ाने के निमित वो सारे पाप को इस मसी ने अपने उपर प्राइस्टी सरूप ले लिया है इसी कारण से रोमी की पत्री थीस राद है के चप्वीस वचन को बनने के समे में वरंड इसी समें उसकी धर्मिक्ता प्रकट हो कि जिससे वो आप ही धर्मी थेरे जो इस मसी पर विश्वास करे उसका भी धर्मी थेराने वाला हो और किसी भी पाप के कारण एक सेव को या विश्वास यो उसकी उपर प्रमिक्ता का क्रोध आ सकता है और इसी कारण से की वो क्रोध आपके उपर ना आ है प्रभी ये श्मसी ने प्राइशीत का जो लहू हमारी लिए बहाया है उसको हम लोग विश्वास करते वे हम लोग उससे धर्मी होने के लिए हम लोग मिल बिलाप करने ना ची पेला कुरूंत की पाँच वैदा है कि किस वचन में अन्ने शब्दों में अर्थ ये है कि वो ये श्मसी हमारी लिए पाप बन गया ताकि उसके उपर विश्वास करने के दोरा हम लोग धर्मी हो जाए हो जो पाप से अग्यात था हमारी लिए पाप बन गया और जब ये मेल बिलाप का काम पूरा हो जाए उस समय में प्रभीश मसी के लगग के दोरा वो हमें धर्मी ठहराते वे एक ऐसे इस तान में लाकर के पहुंचाता है जहां पर कोई पाप नहीं और ये मेल बिलाप ये सारी बातों को फेरा देने का अर्थ ये काम क्या है एफिश्ची की पत्री तीसरे अध्याई के अनुसा एक समय में जो हम परमेशन से दूर थे वर्तमान प्रभी इश्वर मसी के द्वारा उसके समीप आप पहुंचे वर्तमान हम इश्वर के समीप आगे और जब ये लोटा लेने वाली बातें पूरा हो जाता है तो हम लोग उस स्थान में एक हो जाते हैं जहां पर परमेशन हम लोगो एक बना कर उसके समान कर देता है और उसके बाद हम पिता के पास जाकर के पहुंच सकते हैं उसका अर्थ क्या है और नित्यता या सनातन इसका अर्थ क्या है और वर्तमान हम लोग इस बात के इंतजार कर रहे हैं बाट जोने हैं कि वो सारी बातों को लोटा दे फेर दे जब ये काम पूरा होगा और जब उस जिस चंड में ये काम पूरा हो जाएगा उस समय में वो सर्क से जा उतरेगा यो नर्चिसु समाच चर्च ओदा दे के दूसरे वचन में लिखा है उसके दौरा ही पिता के पास जाकर के पहुशने के लिए हमको अधिकार दिया गया है दूसरे वचन अगर उसके हातों में अपने आपको समपन करेंगे तो ये मिला आपका काम वो हमारे जीवन में पूरा करेगा अगर इस जाएगा पूरा करें जाना चाहता है जो कोई अपने जीवन में इस प्रकार की आशा रखता है वो अपने आपको वैसे ही पवित्र करें जैसा वो पवित्र है अगर हमारे जीवन में कोई भी प्रकार की कमी गटी है तो उसे स्विकार करके छोड़ दे और आगे बड़े और परमेशन यहां पर कहता है कि मैं तुमारे फुरुजो का पिता हूँ मैं अबराहम का पिता मैं इसहा का पिता और मैं याकूब का परमेशन हूँ और इसी के लिए हो कहता है कि मैं तुमारे फिताओं के साथ इस्राइलियों के साथ मैं वाचा बांदा है उस दिनों के से लेकर के कई लोग परमेशन के साथ खड़े हुए कई संद्व परमेशन के साथ खड़े हुए लेकिन यहां पर परमेशन विशेश करके अपर हम इसाथ और याकूब का नाम उलेकर करता है कई संद्व पहले रह चुके कई संद्व वत्तमान इस सदी में भी है और परमेशन इस परकार के संद्व को दे करके उसको वो नाम दे करके पुकारता है उन्हें वो आशिश करता है यहां वर हम इस देनीस के संद्व 723 अवजें 1970 व로 प्रिफसेव प्रू difficult गजतराइं में असैंडव वाल riff के संद्व इसी कारण से परमेशर निर्गमन की किताब तीसरा दे के साथ और आठ वचन में फिल मुसा से कहा फिर यहुआ ने कहा मैंने अपनी प्रजा के लोगों लोग जो मिस्र में हैं उनके दुख को निश्चे देखा और उनकी जो चिल्दाहट और परिश्टन करने वालों के कारण होती है उसको भी मैंने सुना है और उनकी पीड़ा पर मैंने चित लगाया है इसलिए अब मैं उतराया हूँ कि उन्हें मिस्रियों के वस्चे छुडाओं और उस देश से निकल निकालके एक अच्छे और बड़े देश में जिसमें दूद मदू की दहराएं बेती हैं अर् परमेशर हमको हमारे उस पाप के बंदन की गुलामी से हमें छोडा करके एगाएं परमेशर हमको मिस्टर दे से बाहर निकालता है अर्थाथ इस संसार से अलग करता है परमेशर की आँग उत्रा और वो अनुबह पवित्रा अगभी शेख है हमको और भी कई प्रकार की बातों का सामना करना है इस मार्ग में साथ जाती है उनकी उपर हमें प्रबल होना है हमको इस संसार के उपर शरीर के उपर शेताम के उपर जाए पाना है और जब ये काम पूरा हो जाएगा हमारे एशु बहुत ही शीगर आएगा जिसा वो है हम मुझे वेसा ही देखेंगे शंबर में पलक जपकते ही हम ईशु के साथ मद्यकाश में उससे मिलने के लिए रुपांग तरिक हो जाएगा अई हम लोग सब अपने आपको वमेशे के आतों में समग पर शेज़ आएगा जब ये कुजी तगाए जा रहा हूँ उस समय में एक अभी शेगा आपके उपर गिरने दें कने फुल्फिल ये उस्पर गुदी टोड़ी तो अज जितनी भी साथ वचानों को मैं शने आप से कहाए वो सो अपो भुरत रहेंगा अजय भी दो इस में सोड वाद निदुरा मेरा आए कांब बाजू तर दिल मेरा मिल में कांथजी दिल ही शरिमेरा बाद जाए दा मधिमाकाह शरिपा। पिखी शरी मेरा मदल जाएगा बागी गार शरी dar अत्मों प्राँ शरी संथीता हूँ आठर्ड क्रमजी नगयंता महिर्क पाक्रंड़ के पहिसाओ चाहिञ पर उ取 खने शेट मे मुटने शेहां मुटने मुटने ना गना मने में शेंगितिन मुटने मुटने शेति कैंडा तर्ण गुं मुझता खाल कैंडा कैंडा एंग हुआ पयवी गतर से हुआ पयवी गतर आप क्यूंट अभरिज क्यूंट्राइध बॉद्सना बना धिस आई विल्म डिज आपकट भी ने जगादेज अबिशेक लिए जगादीज आलेलॉया आमेन, आलेलुया, आमेन, आलेलुया, आमेन, And the fire of God has to burn in our hearts. Fire of Islam. Fire of that fuzzier. Oh, God is a consuming fire, wants to keep us. The Lord Jesus, the finest fire, He wants to sanctify us. The Holy Spirit, too, wants to sanctify us. Even His word is a fire. Amen, let's give him to the fire of God. All alone. Oh, Ramana confirmati, salam agelow. Salam agelow. आपिक समय को आप है कि अपी समय खड़ को आप है